Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं छेने की खीर, Angoori Rabdi या फिर मिनी rasmalai, जिसे बनाना बहुत ही आसान होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी छेने की खीर कितनी बढ़िया बनी है, कितनी सॉफ्ट है। halwai style आज हम इसे बना रहे हैं और बहुत ही सिंपल सी recipe है। तो recipe को पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं Angoori Rabdi, chhenakheer या मिनी rasmalai बनाना, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। Angoori Rabdi या chhenakheer बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर एक लीटर दूध। तो आपके घर में जो भी दूध है ना, आप वही दूध इस्तेमाल करके Angoori Rabdi बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, दूध का पैकेट खोल के एक पतीले में डालना है और अच्छे से इसको उबाल लेना है। और जैसे ही दूध उबल जाए इसको दो मिनट के लिए आप गैस बंद कर दें। और जब दो मिनट हो जाए ना, तब आपको एक नींबू का रस लेना है, एक या दो नींबू का रस ले लें आप, और जितना रस है उतना ही पानी उसमें डाल दें और दूध में मिला दें थोड़ा थोड़ा करके। नींबू का पानी मिलाने के बाद आपका दूध ऐसा हो जाएगा, छेना अलग हो जाएगा और पानी अलग हो जाएगा। जब ये ऐसा हो जाए तब आप इसको ना एक मलमल के कपड़े पे निकाल लें। तो ये देखिए यहाँ पर ना बिल्कुल इस तरीके से आपको इसको मलमल के कपड़े पे निकालना है और अच्छे से ना दो से तीन बार इसको वॉश करना है ताकि सारा खट्टापन नींबू का निकल जाए। दो तीन बार पानी से वॉश करने के बाद अच्छे से निचोड़ लें और निचोड़ने के बाद ना पोटली सी बना लें उस कपड़े की जिसमें आपने इसको रखा है और आधे या एक घंटे के लिए इसको टांग कर रखना अनिवार्य है। एक घंटे के बाद आपको छेना ऐसा मिलेगा, थो, थोड़ा ना क्रम्बली हो जाता है, ये थोड़ा बिखरा बिखरा रहता है। तो एक घंटे के बाद बिल्कुल ऐसा मिलेगा आपको। अभी हमें इसे किसी बर्तन में निकालना है। और यहाँ पर देखिए मैं इस छेने को ना बड़े बर्तन में डालकर हथेली के नीचे वाले हिस्से से रगड़ रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल ऐसे। तो आपको ना इसको पाँच से छः मिनट रगड़ना है, उसके बाद ये बिल्कुल चिकना हो जाएगा, बहुत ही स्मूथ हो जाएगा ये। और ये देखिए फिर ना इसकी एक बॉल बना के देख ले। जब इसकी एक बॉल बन जाए ना, पाँच से छः मिनट तक पहले रगड़ें, फिर एक बॉल बनाकर देखें। अगर वो बॉल अच्छी बन रही है, उसमें कोई क्रैक नहीं है, तब इसमें वन टीस्पून सूजी डालें। तो मैंने वन टीस्पून डाला, अभी मैं वन फोर्थ टी स्पून और डालूंगी। तो एक लीटर दूध के छेने में आपको one teaspoon plus one fourth teaspoon सूजी डालना है। और गलती से भी इसमें मैदा या कॉर्नफ्लावर ना डालें और ना ही अरारोट डालना है, आपको सूजी का इस्तेमाल करना है। आप बनाकर देखना एक बार, आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलेगा। और उसके बाद ना इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना ले। तो मेरी Angoori Rabdi में ये बॉल्स थोड़ी बड़ी हो गई थी, लेकिन आप इन्हें और छोटा बनाएं क्योंकि ये फूल जाती है, साइज़ में काफ़ी बड़ी हो जाती हैं। तो आप इन्हें बहुत ही छोटे छोटे साइज़ का बनाएं, लेकिन अगर आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप बड़ी बड़ी बॉल्स भी बना सकते हैं। हमारे रसगुल्ले तो बन गए हैं। उसके बाद हम बनाएंगे चाशनी। चाशनी के लिए आपको एक कटोरी या एक कप चीनी लेनी है, ऑलमोस्ट ढाई सौ से तीन सौ ग्राम, और उसमें पाँच कप पानी डालना है। तो मैंने जैसे एक कप लिया है, मैंने पाँच कप पानी डाला है और एक बड़े से बर्तन में डालना है। छोटे बर्तन का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें क्योंकि ये साइज़ में फूल जाती हैं। और जब चाशनी अच्छे से खोलने लगे ना, जब अच्छे से उबाल आ जाए, तब आप एक एक करके जितने बॉल्स आपने बनाए हैं सारे इसमें डाल दें।
ये देखिए सारे एक एक करके डालें, एक साथ बिल्कुल ना डालें। और जब सारे आप इसमें डाल दें ना, तब ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर इसे आपको लगभग बारह मिनट पकाना है। तो पहले जब हम इसे पका रहे हैं, एक बार पाँच मिनट के बाद चेक करेंगे कि कोई बोल हमारी फट तो नहीं रही है। उसके बाद वापस इन्हें पकाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं तो चलिए चेक कर लेते हैं। और ये देखो साइज़ में कितनी बड़ी हो गई है। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। सारे बड़े अच्छे से फूले हैं और एक भी फूटी नहीं है, टूटी नहीं है। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर चम्मच नहीं लगानी है इन्हें पलटने के लिए, ऐसे आपको पतीले को हिलाना है, बिल्कुल ऐसे। तो किसी बड़े बर्तन का इस्तेमाल करें इन्हें बनाने के लिए, छोटे बर्तन में ना ये एक दूसरे के ऊपर आ जाएगी, फूलने में दिक्कत आएगी। तो टोटल बारह मिनट को का टाइम लगेगा इसमें। और ये देखिए यहाँ पर ना बारह मिनट हो गए हैं। तो अभी मैं गैस की फ्लेम बंद कर देती हूँ और बिल्कुल ठंडा इनको होने देंगे, तब तक चाशनी में ही रहने देंगे। अब हम बनाएंगे रबड़ी, जिसके लिए मैंने half litre full fat cream दूध लिया है यहाँ पर। उसके बाद मैंने थोड़ा सा केसर वाला दूध डाला है। केसर वाला दूध डालना टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके घर में है तो आप डालें, नहीं तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। उसके बाद वन टीस्पून इलायची पाउडर डाला मैंने इसमें। आप इस रबड़ी में इलायची पाउडर के अलावा केवड़े का जल भी डाल सकते हैं, गुलाब जल भी डाल सकते हैं, मतलब इसमें आप कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। और लगातार चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पर आपको इसे पकाना है। ये देखिए बिल्कुल ऐसे। तो ये जो रबड़ी है ना, आप इसे किस तरह से बनाना चाहते हैं, लाइक कितना गाढ़ा कितना पतला, ये आपकी मर्जी है। तो मुझे ना तो ये ज़्यादा गाढ़ी चाहिए ना ही ज़्यादा पतली, मुझे जैसी चाहिए मैं ऐसी बना रही हूँ। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैसा बनाना है। और जब ये बिल्कुल आपकी पसंद की बन जाए ना, तब इसमें मीठा डालना है। मीठा शुरू में ना डालें और मीठा डालने के बाद थोड़ी देर ही पकाएं, फिर गैस बंद कर दें। तो ये देखिए मेरी रबड़ी तो बनके तैयार हो गई। अभी मैं फ्लेम बंद कर दूँगी यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारी दोनों चीज़ बनके तैयार हो गई हैं। अभी हम क्या करेंगे, बिल्कुल ऐसी चम्मच लेंगे जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, उसके ऊपर इन रसगुल्लों को रखना है। इससे क्या होगा कि जो एक्स्ट्रा जूस होगा ना रसगुल्ला का, वो निकल जाएगा। तो रसगुल्लों का जूस बिल्कुल ऐसे ही निकालना है आपको, हाथों से नहीं दबाना है। और उसके बाद सारे रसगुल्ले रबड़ी में डाल देने हैं। रबड़ी को फ्रिज में रखना अनिवार्य है, तो जब रसगुल्ले रबड़ी में डाल देना तब इसे एक डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में रखें। बिल्कुल ऐसे अच्छे से मिक्स करें और फ्रिज में रख दें इसे। एक घंटे के बाद मैंने रबड़ी को फ्रिज से बाहर निकाला है। कितनी बढ़िया लग रही है देखिए, एकदम परफेक्ट है। यहाँ पर जब आप इसे सर्व कर रहे हैं उससे पहले ना इस पर गार्निश के लिए आप काजू, पिस्ता, बादाम और थोड़ी सी सूखी गुलाब की पत्तियाँ डाल सकते हैं, उससे बहुत ही बढ़िया लगती है दिखने में। तो बस इस प्रकार से आप ये Angoori Rabdi अपने घर में बनाएं, खाएं और मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना अगर आप बना रहे हैं कि आपकी Angoori Rabdi या छेने की खीर कैसी बनी। I hope कि आपको आज की recipe बहुत पसंद आएगी, तो एक बार इसे ज़रूर बनाना, मस्ट ट्राई recipe है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी Angoori Rabdi तैयार हो गई और मैंने इसे इस तरीके से गार्निश किया है। तो अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी भी पसंद आई है तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई करना और मुझे मेरे फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर लीजिए जो कि Neha Veg Delights के नाम से है। आप वहाँ पे जाके मुझे फॉलो कीजिए और मेरे पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।